कॉंग्रिस के अध्यक्ष मलिका जुन खरगे के वाइरल वीडियो पर बिजेपी नेता गिरिराद सिंग ने प्रतिक्रिया दी है उन्हेंने कहा कि सीता रामकेसरी के बाद मलिका जुन खरगे के साथ कॉंग्रिस ने अपमान जनक व्यवहार किया है इस घटना को लेकर उन्हेंने कॉंग्रिस पर तंजकसते हुए निशानत साथा गिरिराद सिंग ने खरगे का वीडियो शेयर करते हुए लिखा वहरी कॉंग्रिस सीता रामकेसरी जी के बाद खरगे जी नमस्कार मैं सुरक्षा और आप देख रहे हैं अर्थप्रकाश टीवी तो वाइरल वीडियो वाइनॉट के कलेक्टर ओफिस की है जहां प्रियंका गान्थी नामांकन के लिए पहुंचे थी उनके साथ कॉंग्रिस के कई वरिष्ठ नेता थे पार्टी अध्यक्ष मलिका अजुन खरगे भी उनके साथ पहुंचे थी हरामकी नमांकन के दौरान खरगे को कलेक्टर के कमरे के अंदर नहीं घुसने दिया गया वह दरवासे के बाहर से जहांक रहे थे इसी दौरान किसी ने वीडियो रिकॉर्ड कर लिया जो वाइरल हो रहा है वीडियो वाइरल हुआ तो हुआ पर सवाल यह है कि खरगे के इस घटना को सीता रामकेसरी से गिरिराज क्यों जोड रहे है तो जवाब कुछ यह है कि कॉंग्रिस अध्यक्ष मालिका आजुन खरगे पार्टी के सबसे वरिष्ट नेताओं में सेख है और वह अधिक्गर जुद्दालित नेता भी है इससे पहले सीता रामकेसरी कॉंग्रिस के अध्यक्ष रह चुके हैं जो सदंतरता सेनानी और दिगर जुद्दालित नेता थे उनके कॉंग्रिस पार्टी का अध्यक्ष बनने के बाद लोगसभा चुनाव में पार्टी का प्रदर्शन निराशा जनक रहा था ऐसे में सभी बड़े निताओं उन्हें उनसे पत छोड़ने की मांग की थी सभी निता चाहते थे कि सोनिया गांधी यह जिम्मेदारी ले हलांके सीताराम केसरी ने इह पत छोड़ने से मना कर दिया था 1998 में उन्हें बहुत बेजती करके अध्यक्ष के पद से हटाया गया था कहा जोता है कि कॉंग्रिस काराले में नारों के बीच उन्हें अपशब्द भी कहे गए थे इसके बाद सोनिया गांधी कॉंग्रिस सध्यक्ष बनी थी और आधिकारिक पत्र में पद छोड़ने के लिए सीताराम केसरी की खूब सराहना की गई थी अब एक पक्ष में कोई घटना घटे और दूसरा पक्ष उसका मजा ना ले ऐसा तो हो ही नहीं सकता तो भारती जंता पार्टी खरगे की घटना को सीताराम केसरी से जोड कर गांधी परिवार पर निशाना साथ रही है बिजेपी का कहना है कि खरगे गांधी परिवार से नहीं है इस वज़े से उन्हें पार्टी का धक्ष होने के बावजूद कमरे के अंदर नहीं जाने दिया गया वहीं कुछ निताओं का कहना है कि कॉंग्रिस हमेशा सही दलित निताओं का अपमान करती रही है सीताराम केसरी के बाद खरगे के साथ अपमान जनक व्यभार हो रहा है देश और दुनिया की और भी बड़ी खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें